तो अभी हमने कुछ जीवों में श्वसन अंग और विधि के नाम के बारे में जाना। अब कुछ में प्रोसेस कैसे होती है उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं प्लाज्मा झिल्ली के द्वारा गैसीय आदान प्रदान कैसे होता है। तो हमने जैसे बात की थी, प्रोटिस्ट हैं, बैक्टीरिया हैं, स्पंज है, पॉरीफेरन्स हैं, सिलेंट्रेट्स हैं, या ऐसे तरह के जो लोअर ऑर्गेनिज्म है उसमें प्लाज्मा झिल्ली के द्वारा कैसे गैसीय आदान प्रदान होता है। तो सबसे पहले देखें ये सारे जो जीव हमने जिनकी बात की ये सारे कैसे हैं, जीवाणु को छोड़कर, जीवाणु कई जगह एयर में भी रहते हैं, लेकिन जैसे प्रोटिस्ट की बात करते हैं, प्रोटिस्ट में अमीबा पैरामीशियम की बात करते हैं, या स्पंज हैं या सिलेंट्रेट्स हैं, ये एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है। तो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म होने के कारण ये ऑक्सीजन कहाँ से लेंगे, जो जल में घुली हुई ऑक्सीजन है उसका उपयोग करते हैं। तो हम एक अमीबा के उदाहरण के द्वारा समझते हैं। अमीबा में आप जैसे देख रहे हो कि ये पानी में है, पानी का ये जीव है, तो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन जो है, जो उसकी झिल्ली है, प्लाज्मा झिल्ली जो है, उसके जरिए जो है वो ऑक्सीजन क्या होगी, विसरित होगी। क्यों होगी? अभी हमने जब पहले बात की कि असल में जो ये विसरण की प्रक्रिया है कब हो सकती है, जब जहाँ पर ज़्यादा उसके अणुओं की सांद्रता होगी तो अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर अणु जो है वो गमन करते हैं या उस ओर मूव करते हैं। तो चूंकि पानी में ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा है, सांद्रता ज़्यादा है, और अमीबा के शरीर के अंदर की मात्रा की यदि बात करें तो वहाँ कम है, जिसके कारण बाहर से अंदर की तरफ ऑक्सीजन जो है वो विसरित होगा। तो ऑक्सीजन कहाँ चली जाएगी, उनके अंदर में चली जाएगी, ऑक्सीजन का उपयोग होगा, श्वसन की प्रक्रिया होगी जिसमें CO2 बनेगा। अब CO2 जो है अंदर में ज़्यादा है, यानी उसकी सांद्रता अंदर में ज़्यादा है और बाहर में कम है, तब फिर क्या होगा, CO2 भी क्या हो जाएगा, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर मूव करेगा, तो अंदर से वो बाहर आ जाएगा। इस तरीके से ये गैसीय आदान प्रदान के जरिए ये श्वसन की प्रक्रिया इनमें संपन्न होती है। एक और उदाहरण ले लेते हैं हम पॉरीफेरा का, जिसमें स्पंज की हम बात करते हैं। स्पंज आपको याद होगा, इनका जो बॉडी है जिसमें छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिसको ऑस्टिया कहते हैं, और ऊपर में एक बड़ा छिद्र होता है जिसको ऑस्कुलम कहते हैं। तो छिद्रों के जरिए से पानी प्रवेश करता है और ऑस्कुलम के जरिए से बाहर निकलता है। तो छोटे-छोटे ऑस्टिया के जरिए ही पानी एंटर कर रहा है, तो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन भी वो एंटर करती है, प्रवेश करती है। अब अंदर में जब ऑक्सीजन आ गई तो उसकी प्रक्रिया होगी, यानी ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होगी, और उसमें फिर जो CO2 बनती है वो CO2 ऑस्कुलम के द्वारा, जब वो पानी बाहर निकल रहा है ऑस्कुलम के द्वारा, तो वो बाहर हो जाती है।
ऐसे ही यदि हम हाइड्रा को देखते हैं, हाइड्रा में कोई विशिष्ट अंग नहीं होता है। इसकी जो सामान्य सतह है यानी जो प्लाज्मा झिल्ली है, इसी के द्वारा ही गैसीय आदान प्रदान होता है, क्योंकि ये पानी में रहते हैं तो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन इनके शरीर के सतह के द्वारा उसमें छिद्र होते हैं, जिसके द्वारा ये अंदर प्रवेश करती है और अंदर में जो प्रक्रिया हो रही है वहाँ CO2 बनती है और CO2 ही उनके छिद्रों से वो बाहर निकलती है। तो ये कुछ ऑर्गेनिज्म में हमने प्लाज्मा झिल्ली के द्वारा कैसे गैसीय आदान प्रदान हो रहा है उसकी बात की। अब हम बात करते हैं शारीरिक सतह के द्वारा यानी त्वचीय श्वसन कैसे होता है। तो हमने पीछे टेबल में जैसे देखा था कि हेलमिन्थीस हैं या एनालिड्स हैं, एनालिड्स में अर्थवर्म आते हैं, केचुआ आता है, जोंक आता है यानी लीच। इनमें जो है त्वचीय श्वसन होता है। अब त्वचीय श्वसन का क्या मतलब है? त्वचा के द्वारा श्वसन की प्रक्रिया संपन्न होना यानी गैसीय आदान प्रदान होना। यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं वो गैसीय आदान प्रदान की बात कर रहे हैं। श्वसन की प्रक्रिया जो होती है जिसमें ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होती है वो कोशिकाओं के अंदर होती है, वो ऊतकों में होती है, कोशिकाओं के अंदर होती है, जहाँ पर CO2 और H2O बनता है और ऊर्जा मुक्त होती है। लेकिन अभी जो हम बात कर रहे हैं ये गैसों के आदान प्रदान की बात कर रहे हैं कि जिसमें अंगों, कौन से अंग शामिल हैं और कैसे जो है ऑक्सीजन अंदर आ रही है और CO2 बाहर जा रही है। तो त्वचीय श्वसन में क्या होता है कि त्वचीय श्वसन में बहुत सारे त्वचा में ब्लड कैपिलरीज का जाल होता है और ये त्वचा हमेशा नम रहती है, मॉइस्ट रहती है। कभी आपने केचुआ को पकड़ने की कोशिश की होगी तो वो फिसलता है क्योंकि उसकी त्वचा नम रहती है, मॉइस्ट रहती है। अब मॉइस्ट, हमने पहले भी बात की थी कि ये श्वसनी सतह को मॉइस्ट होना बहुत ज़रूरी है। तो इनका क्योंकि त्वचीय श्वसन होता है इसलिए ये मॉइस्ट होती है। तो मॉइस्ट होने के कारण जो बाहर की जो ऑक्सीजन है वो इनमें घुल जाती है। अब जब घुल गई तो फिर ब्लड के ज़रिए ये जो शरीर के और अंग हैं वहाँ त्वचा जो टिश्यूज हैं या कोशिकाएं हैं वहाँ तक पहुँचती है। वहाँ पर वो CO2 बनेगा और CO2 फिर प्लाज्मा के ज़रिए त्वचा में वापस लाया जाता है जहाँ पर म्यूकस ग्लैंड है, और फिर यहाँ से ये CO2 जो है वो बाहर कर दिया जाता है, एक्सहेल कर दिया जाता है या त्याग दिया जाता है। तो ये हो गया त्वचीय श्वसन। अब हम बात करते हैं स्पेशली ट्रैकियल रेस्पिरेशन के जो इंसेक्ट्स में होते हैं, यानी कीटों में इस तरीके के होता है, कॉकरोचेस हैं, बिच्छू हैं, इस तरीके के उनमें ये, या फ्लाइस हैं उनमें इस तरीके का श्वसन होता है। तो ट्रैकियल मतलब श्वास नाल स्पेशल उनका ये विशिष्ट अंग है।
इसमें जो है स्पाइरिकल, यानी ये जो ट्रैकिया है, इसमें स्पाइरिकल होता है, छिद्र होता है और उस, उससे जुड़ा हुआ एयर सेक्स होता है, यानी कि आ, कहना चाहिए कोस्ट होता है, चैम्बर होता है। तो इसमें जैसे ही आ, बाहर की हवा एंटर करती है स्पाइरिकल के थ्रू, तो वैसे ही छिद्र, छिद्रों के जरिए प्रवेश करती है, अंदर में चैम्बर है, कोस्ट है, वहाँ जाती है और फिर वहाँ से सब जगह फैलती है, यानी सब जगह पहुँचती है। फिर वहाँ पर जो CO2 बनी वापस एयर सेक्स में आती है, फिर वहाँ से वो स्पाइरिकल के थ्रू आउट होती है। तो इस तरीके से ट्रैकिया के द्वारा इनमें ये श्वसन होता है। फिर हम बात करते हैं गिल्स की। ये भी स्पेशल अंग है जो फिशेस में होता है। एक्वेटिक जो फिशेस हैं उनमें ये इस तरीके का गिल्स के द्वारा रेस्पिरेशन होता है। तो ये भी गिल्स जो है, गलफड़े जो है, स्पेशली इस तरीके से अरेंज रहते हैं कि जिसमें पानी जब वो फ्लो में ऑक्सीजन घुली हुई जो ऑक्सीजन है पानी में वो एंटर करती है, वहाँ पर वो ऑक्सीजन एंड गिल्स के द्वारा फिर शरीर के अंदर पहुँच जाती है और फिर वहाँ पर जो CO2 बनी वापस यहाँ गिल्स में आती है और फिर उसको शरीर से बाहर निकाल देते हैं। फिर हम बात करते हैं लंग्स की। तो लंग्स जो रेप्टाइल्स, एविस और मैमल्स, ये तीन जो बड़े हायर कॉर्डेट्स हैं, उनका ये विशिष्ट अंग है फेफड़े, जिनके, जिनमें फेफड़ों के द्वारा ही श्वसन होता है। तो अभी इस चैप्टर में हम मुख्यतः ह्यूमन बीइंग का ही लंग्स और उसके सिस्टम को हम पढ़ने वाले हैं, तो इसको हम डिटेल में बाद में पढ़ेंगे। अब हम देखते हैं कि हमारे शरीर में जैसे हमने अभी रेस्पिरेशन की बात की, तो ये रेस्पिरेशन जो है ज़रूरी नहीं है कि ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही हो, ऑक्सीजन की एब्सेंस में भी रेस्पिरेशन होता है और इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन भी आते हैं। तो जब हमने बात की कि भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होता है, तो ऑक्सीकरण जरूरी नहीं है कि वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही हो, एब्सेंस में भी होता है। तो जो श्वसन की प्रक्रिया है, यदि हम बात करें तो भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण या तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में या ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। तो इस तरीके से ये श्वसन जो है दो प्रकार का हो जाता है, एक वायवीय श्वसन और एक अवायवीय श्वसन, यानी एरोबिक रेस्पिरेशन और एनारोबिक रेस्पिरेशन। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आता है, तो इसको भी हम अच्छे से समझ लेते हैं। तो एरोबिक रेस्पिरेशन, एरोबिक का मतलब ही आप समझ रहे हो, वायवीय, वायवीय लिखा है का इसका मतलब है वायु की उपस्थिति, मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति।
तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होने वाला ये जो श्वसन है वो वायवीय श्वसन जो पूर्ण ऑक्सीडेशन होता है, कंप्लीट ऑक्सीडेशन की प्रोसेस होती है। और जिसको हम लोग पहले श्वसन की प्रक्रिया में जो हमने समीकरण को देखा था, सेम समीकरण वो यहाँ भी आएगा क्योंकि वो वायु की उपस्थिति में हो रहा है। तो जैसे आप देख रहे हो ग्लूकोज है, ऑक्सीजन से मिलकर ऑक्सीडेशन की, कंप्लीट ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया हो रही है, जिसमें CO2 बन रहा है, H2O बन रहा है और एटीपी बन रहा है। यहाँ ये बहुत जरूरी है ध्यान देने वाली बात कि यहाँ एटीपी की संख्या हमें जरूर मेंशन करनी चाहिए, क्योंकि वायवीय श्वसन में 38 एटीपी जो हैं वो बनते हैं। एक ग्राम ग्लूकोज अणु के ऑक्सीडेशन से 38 एटीपी बनते हैं, यानी ये ऊर्जा हमारी जो है माइटोकॉन्ड्रिया में जाके स्टोर होती है। अब हम अवायवीय यानी एनारोबिक रेस्पिरेशन की बात करें तो जैसे हमने पहले बात की वो कंप्लीट ऑक्सीडेशन है, तो ये इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन है, मतलब अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है। और इसमें जैसे हमने पहले देखा था उसमें CO2 बन रहा है, H2O बन रहा है और ऊर्जा, लेकिन यहाँ पर CO2 तो बनता ही है, साथ में कुछ अन्य कार्बनिक पदार्थ भी बनते हैं, जैसे इसमें आप देख रहे हो एथाइल अल्कोहल बन रहा है C two H five O H। तो ग्लूकोज ऑक्सीजन के एब्सेंस में ऑक्सीडेशन हो रहा है, जिसमें क्या बन रहा है, एथाइल अल्कोहल बन रहा है, प्लस CO2 देख रहे हो और प्लस एटीपी देख रहे हो। तो एटीपी यहाँ पर कितना है, दो। अब डिफरेंस देख रहे हो कि वहां अड़तीस एटीपी बन रहे हैं और यहाँ दो एटीपी बन रहे हैं, ओनली टू। तो ये जो है अवायवीय रेस्पिरेशन जो है या एनारोबिक रेस्पिरेशन जो है, ये बैक्टीरिया या यीस्ट ऐसे लोअर ऑर्गेनिज्म में होता है, अवायवीय श्वसन होता है। आप कभी किण्वन की प्रक्रिया पढ़े होंगे, किण्वन यानी फर्मेंटेशन जो प्रोसेस होती है जिसमें एथाइल अल्कोहल या अल्कोहल बनाने का काम जो है उद्योगों में किया जाता है, वो भी वही है एनारोबिक रेस्पिरेशन। अब ये एनारोबिक रेस्पिरेशन क्या हमारे शरीर में भी होता है? बिल्कुल, हमारे शरीर में भी ये, जैसे हमने अभी बात की, ये यीस्ट बैक्टीरिया में हो रहा है, लेकिन हमारे शरीर में भी ये अवायवीय श्वसन होता है, लेकिन कब और कहाँ पर, ये जरूर हमें समझने की बात है। आप याद करिए, कभी आपको कभी बहुत ज़्यादा काम करना पड़ जाता है या आपने जोश जोश में आकर एक्सरसाइज कर ली, कभी आप 10 मिनट करते थे, आज आपने सोचा कि मेरा दोस्त आधा घंटा करता है, चलो मैं भी आज आधा घंटा कर लेता हूँ। या आपको मम्मी ने बहुत ज़्यादा काम दिया करने को, तो आप वो 3 घंटे लगातार करते रहे, तो क्या फील करते हैं, क्या महसूस करते हैं? आप महसूस करते हैं कि आपके पैरों में, हाथ में दर्द होने लगता है।
दर्द यानी पेन होता है। तो फिर ये पेन का यानी ये दर्द का रीजन क्या है? एक्चुअली हमें इसको बायोलॉजी की स्थिति से, बायोलॉजी के हिसाब से इसको समझने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि आप देखो काम कर रहे हो तो आपको ऊर्जा चाहिए। आपने तीन घंटे लगातार काम कर रहे हो, उसके लिए आपको हर काम के लिए ऊर्जा चाहिए रहती है। तो आपको ऊर्जा तो मिल रही है, लेकिन जितनी ऊर्जा आपको चाहिए उतनी ऊर्जा ऑक्सीजन की उपस्थिति में रहकर उतनी वायवीय श्वसन के द्वारा वो ऊर्जा नहीं बन पा रही। तब कंडीशन में क्या हो रहा है कि आपका शरीर तो आपको ऊर्जा देगा, लेकिन एक दूसरा रास्ता अपना लेता है। दूसरा रास्ता क्या अपना लेता है कि आपके बॉडी में तो ग्लूकोज है, कोशिकाओं में तो ग्लूकोज है, लेकिन ये ग्लूकोज अपूर्ण ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया अपना लेता है, यानी कि एनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है, जिसमें लैक्टिक अम्ल बनता है, जिसको हम लोग ये प्रक्रिया में देख सकते हैं कि ग्लूकोज टूट रहा है, जिसमें लैक्टिक अम्ल बनता है, CO2 बनती है और ऊर्जा मुक्त होती है। तो लैक्टिक एसिड का जमाव मसल्स में होने लगता है, यानी मांसपेशियों में होने लगता है, जिसके कारण ही, इसके जमाव के कारण ही जो है हमारे शरीर में दर्द होने लगता है। वापस जब आप आराम करते हो, जब आप थक जाते हो तो बोलते हो अब आराम करना है, तो आराम करने के बाद ये वापस लैक्टिक एसिड जो है ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है और ग्लूकोज फिर वापस ऑक्सीजन के रास्ते ही ऑक्सीडेशन यानी एरोबिक रेस्पिरेशन होता है, जिसमें सी ओ टू एच टू ओ बनता है। तो ये एनारोबिक रेस्पिरेशन हमारी पेशियों में भी होता है, कब? जब हमको ऊर्जा की जरूरत ज़्यादा है। कुछ और जगह भी होता है, जैसे हम देख रहे हैं कि आरबीसी है, आरबीसी यानी लाल रक्त कोशिकाएं हैं, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो एब्सेंट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है। अभी आपने सब पढ़ा कि माइटोकॉन्ड्रिया में ही ऊर्जा आ, मतलब श्वसन की प्रक्रिया कहाँ होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, ईटीएस होता है। अब माइटोकॉन्ड्रिया ही नहीं है तो ये होगा ही नहीं, तो इसलिए इनमें क्या होता है? एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है। एक और हम बात करते हैं, आंखों के कॉर्निया में ब्लड कैपिलरीज नहीं होती हैं, जिसके कारण वहां भी एनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है। बच्चों अब हम फेजेस ऑफ एरोबिक रेस्पिरेशन की बात करते हैं, यानी वायवीय रेस्पिरेशन। अभी हमने देखा कि वायु की उपस्थिति में यानी ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, तो उसके फेजेस हैं यानी अवस्थाएं हैं। तो दो अवस्थाएं हैं, पहला है बाह्य श्वसन और दूसरा है आंतरिक श्वसन। अब बाह्य श्वसन क्या है कि क्योंकि श्वसन की प्रक्रिया में प्रयुक्त गैसों के आदान प्रदान कि जब प्रक्रिया होती है तो उसमें वातावरण तथा श्वसनी सतहों का योगदान होता है। मतलब दोनों के बीच क्रिया होती है। श्वसनी सतह जिसमें की हमने बात की थी, गिल्स हो सकते हैं, त्वचा हो सकती है या फेफड़े हो सकते हैं, ट्रैकिया हो सकता है। तो ये श्वसनी जो सतहें हैं और वातावरण के बीच जो है गैसों का आदान प्रदान हो रहा है। ये दो स्टेप में होता है, एक है इंस्पायरेशन और दूसरा है एक्सपायरेशन। इसको हम ब्रीदिंग भी कहते हैं, यानी श्वासोच्छ्वास की प्रक्रिया भी कहते हैं। तो इंस्पायरेशन का मतलब है अंतर्ग्रहण, या जिसमें कहते हैं कि ऑक्सीजन अंदर ली जाती है, ग्रहण की जाती है। और दूसरा है एक्सपायरेशन, जिसमें CO2 छोड़ी जाती है, यानी CO2 को बाहर किया जाता है, त्याग दिया जाता है। तो ये ब्रीदिंग एक्चुअली है, श्वासोच्छ्वास की प्रक्रिया है, जिसमें निश्वसन और निश्वसन होता है, यानी इनहेलेशन और एक्सहेलेशन होता है। अब हम दूसरा देखते हैं, दूसरा फेज जो है वो इंटरनल और सेलुलर रेस्पिरेशन है। सेलुलर रेस्पिरेशन ही एक्चुअली रेस्पिरेशन कहलाता है, यानी श्वसन कहलाता है। जैसे हमने अभी बात की कि ब्रीदिंग में ऑक्सीजन अंदर आ गई, शरीर के अंदर लंग्स तक आती है। अब यहाँ से जब वो कोशिकाओं तक पहुँचती है तो कोशिकाओं में जो ऑक्सीडेशन की यानी ऑक्सीकरण की प्रक्रिया हो रही है, जिसमें कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है, पानी बन रहा है और जिसमें ऊर्जा मुक्त हो रही है, असल में वही आंतरिक श्वसन कहलाता है, यानी इंटरनल रेस्पिरेशन कहलाता है और इसी को सेलुलर रेस्पिरेशन भी कहते हैं। तो ये जो दो हमने बात की, एक बाह्य श्वसन की और एक आंतरिक श्वसन की, जिसमें हम पहले वाले को ब्रीदिंग कहते हैं और दूसरे को रेस्पिरेशन कहते हैं, तो असल में ये बच्चे जो हैं इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, यानी समझ में नहीं आता है कि ब्रीदिंग क्या है और रेस्पिरेशन क्या है। तो रेस्पिरेशन के लिए जरा हम इसको और अच्छे से गौर से समझ लेते हैं कि तीन स्टेप में पूरा होता है। पहली बात आप समझ गए, ब्रीदिंग में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन अंदर ले रहे हैं, CO2 छोड़ रहे हैं। लेकिन सेलुलर रेस्पिरेशन में तीन स्टेप कैसे पूरे हो रहे हैं? तो पहली बात जो है, कोशिकाओं के द्वारा रक्त से ऑक्सीजन का ग्रहण। अब लंग्स तक तो ऑक्सीजन आ गई, लेकिन वो कोशिकाओं तक कैसे पहुँच रही है?
रक्त के द्वारा। तो ये पहला स्टेप है सेलुलर रेस्पिरेशन का, जिसमें कोशिकाओं के द्वारा रक्त से ऑक्सीजन का ग्रहण, यानी रक्त वहाँ आ जाता है और कोशिकाएँ उससे ऑक्सीजन जो है उसको ग्रहण करती हैं। ग्रहण का मतलब ये है कि विसरण, क्योंकि कोश, कोशिका के बाहर ऑक्सीजन की सांद्रता ज़्यादा होती है, कोशिका के अंदर कम होती है, तो वहाँ वो विसरित होकर अंदर चली जाती है। दूसरा स्टेप है ऊतक कोशिकाओं में ऑक्सीकरण की प्रक्रिया का होना, यानी जब आप ऑक्सीजन पहुँच गई तो ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होगी। तीसरा स्टेप क्या है, ऊतकों से CO2 को दूर कर रक्त के माध्यम से होते हुए श्वसनांगों द्वारा इसे बाहर करना। अब तीसरे स्टेप में क्या है, CO2 जो बन जाती है ये भी बहुत खतरनाक होती है, ये भी पॉइजनस टाइप की ही गैस होती है, यदि ज़्यादा हो जाती है तो मुश्किल है, तो इसको भी बाहर करना जरूरी है, ये भी हमारा वेस्ट प्रोडक्ट है। तो तीसरा स्टेप क्या है, इस CO2 को श्वसनांगों के द्वारा बाहर करना, यानी ये लंग्स तक लाई जाती है और लंग्स से फिर इसको, अभी हमने जैसे पहले देखा ना एक्सहेलेशन में हम CO2 को ही बात करते हैं, तो जब तक वो लंग्स तक नहीं पहुंचेगी तब तक वो कैसे बाहर कर सकते हैं। तो सेलुलर रेस्पिरेशन में तीसरा स्टेप है CO2 को लंग्स तक पहुंचाना, यानी श्वसनांगों तक पहुंचाना। लंग्स तक पहुँचने के बाद ही वो फिर एक्सहेल हो सकती है, बाहर हो सकती है। तो अभी मैं जैसे कह रही थी कि ब्रीदिंग एंड रेस्पिरेशन में बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो इसको साफ-साफ कुछ अंतर के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। तो चलिए इस श्वासोच्छ्वास और श्वसन में अंतर को देखते हैं। कुछ अंतर जैसे आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। ब्रीदिंग जो है यह एक पेशीय यांत्रिक क्रिया है, पेशियों के द्वारा होती है, जिसको हम आगे समझेंगे। इंटरकॉस्टल मसल्स हैं, इंटरनल हैं, एक्सटर्नल हैं, जिसमें डायफ्राम की मसल्स भी होती हैं, वो उसमें इन्वॉल्व होती हैं। तो पेशीय यांत्रिक क्रिया है। और श्वसन की बात करते हैं तो जैव रासायनिक क्रिया है। जैव का मतलब समझ रहे हैं जीवन के अंदर हो रहा है, और ये रासायनिक क्रिया है, रसायन इसमें शामिल है, रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, तो जैव रासायनिक क्रिया। फिर आप ब्रीदिंग की बात करते हैं तो इसके द्वारा ऑक्सीजन को अंदर लेना और CO2 को बाहर करना, ये सिंपल बात है, ऑक्सीजन अंदर आएगी और CO2 बाहर निकलेगी। तो ये हो गया आपका दूसरा। अगर श्वसन की बात करते हैं तो इसके द्वारा भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होता है, ऑक्सीडेशन की प्रोसेस होती है। तीसरी बात करते हैं तो ब्रीदिंग में ऊर्जा का उत्पादन नहीं होता है, ऊर्जा इसमें नहीं बनती है क्योंकि ये सिंपल मैकेनिकल प्रोसेस है। लेकिन श्वसन में क्या होगा, ऊर्जा का उत्पादन होगा और एटीपी के रूप में ऊर्जा संचित होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं यह क्रिया कोशिका के बाहर होती है। ब्रीदिंग जो है कहाँ पर हो रही है, कोशिका के बाहर हो रही है। लेकिन रेस्पिरेशन कहाँ हो रही है, कोशिका के अंदर ही हो रही है।
नेक्स्ट हम देखते हैं इस क्रिया में एंजाइम्स की आवश्यकता नहीं पड़ती है, मतलब ब्रीदिंग की प्रोसेस में एंजाइम्स की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन श्वसन की प्रक्रिया में एंजाइम्स की आवश्यकता होती है। बिना एंजाइम्स के ये प्रक्रिया संपन्न नहीं हो सकती है। तो इसलिए हम कहते हैं ना, ये बायोजियोकेमिकल जो है ये प्रक्रिया है जिसमें ये रसायन में जो है एंजाइम्स की ज़रूरत पड़ती है। और ये पूरी प्रोसेस कैसे होगी ये तो आपने पौधों में श्वसन में पढ़ भी लिया होगा। अभी या जो है हम मनुष्य में कैसे श्वसन तंत्र, श्वसन अंग शामिल होते हैं, ब्रीदिंग प्रोसेस कैसे होती है और डिसऑर्डर क्या है उसको हम पढ़ेंगे।